है नियुट करने क्योंphon को में झालो घैण सहन आपको हैंवाइज मैं पाइल शेनी आज आपको आइब्रो की दूसुरी तरीग遊戲 से शेफ में तिемуम यह अब आपको दिखाएंगे और बताएंगे बनाने के बाद किस तरीकिसे इस साइबर को हमाद दूसरी शेफ में लगाएंगे यह देखे सबसे खाले हम आई पर प्रड़ लगाएंगे लगाने के बाद आगे शुद्व करेंगे अर अराम से अपने बार मिकाने है ताकि कि यह करेंगे तो आपको इपने निकलते हैं इसको कट कर देखते हैं इसको फिनिश्यक करेंगे प्रण्ट से कटेंग अपर ज़ादा गया देने तो आइब्रोज चोटी हो जाएगा य अच्छी भी ने लगेगी इसलिए हमने स्थुड़ा साही क्रीड़ना बीच में से, यह देखे, पकड़े, यह देखे, अब इन्हों ने पकड़ा हुआ है, इसको इस तरीके से हमने निकालना है बालो को, आइबरो इनकी पतली भी नहीं करनी है, और शेप में भी लानी है, तो हमने ज्यादा सिर्फ एक्स्ट्रा ही निकालेंगे इनके, यह देखे ज्यादा पतली ना हो, इसके लिए हम थोड़ी ही, थोड़े थोड़े बाल निकालेंगे बस, यह दो ने बना किया है, कि मुझे ज्यादा पतली नहीं चाहिए, यह देखे, अब हमने ऐसे इस तरीके साद दूसरी आइबरो में कस्टमर से पकड़ा है, और इसको पकड़ा ह आगे बाला है, इस तरीके से लेके लेते हुए चलेंगे, ताकि हमारे ज्यादा एक्स्ट्रा बाल नहीं निकलेंगे, यह देखे है, इस तरीके साद शेप लेनीए इसकी, आगे से हमने बहुत ध्यान से लेके चलना हूँ, हमने मोटी बनाई है तो उसी हिसाब से हम इसको मोटी ही रखेंगे, ताकि यह पतली नहीं हो जाए, उसके शेप को देखते हुए हमने बनानी है, इस देखे हमने यह एक्सा लेके इसको शेप में दे दिया है, और बाकि जो एक्सा है बस रही ही निकालो, ताकि शेप बिना बिगड़े और यह सुन्दर लागे, इसको शे अब हम इस तरीके से उपर से ज्यादा फिनिशिंग ना देते हुए, थोड़ी एक्स्ट्रावन निकालने है, क्योंकि उठी हुई आई बनानी है, इस देखे है, ज्यादा नहीं निकालेंगे, और नहीं इनको ऐसे उपर से पकड़ने कर बनेंगे, यह अपने अपने आप ह सब्साफिए, इस पारूने एक है, सिर्फ उन्ने यह लेयर लेके चल नहीं है, इस देखें, यह मोटी भी लगती है, और शेप में भी लगते है कि यह देखिए यह इनकी आपलो की मोटी शेप आई है इन्होंने मोटी ही काता तो यह देखिए इनकी आपलो बन चुकिए अब हम थोड़ी सी कोड क्रिम लगा के इनको दूस्पास देदेगे अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कमेंट कीजिए थैंकियो